नमस्कार फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल फ्रेंड्स यह है गर्मियों में गार्डन की खुबसूरती को बढ़ाने वाला फ्लावर जिसे मौस रोज पॉट्चुला का नाइन टू फोर ऑफिस टाइम भी छूड़ी और भी बहुत अलग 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 नामों से जानते हैं अपने गार्डन को फूलों से भरा भरा कलर फुल और उंदर बनाने के लिए इसे कई तरीके से लगाया जा सकता है मैं कुछ नए आइडियाज लेके आई हूँ आज की वीडियो में तो उसके लिए लिया है मैंने ये पतला वाला PVC पाइप और उसमें 7-8 होल कर दिये है मैंने और उसमें 3 इंच की नेल लेके मैंने प्लायर की हेल्प से उनको कस दिया है हर होल में और फिर बाद में इस पाइप पर मैंने पेंट कर दिया वाइट कलर का अब लिया है एक खाली गमला और उसमें सेंटर में इस पाइप को मैंने एड़ेस्ट कर दिया है और उसके चारो तरफ कुछ पैबल्स कुछ इस्टोन डालके उसको आधा भर दिया और आधी में मैंने मिट्टी भर दी है उसमें और ये बिलकुल फिक्स हो गया मजबूत हो ग खोल को इस तरह से नॉट लगा के लटका दूँगी उस पर तो सभी जो साथाट कोकोनेट शैल है उनको मैंने हैंग कर दिया है इस तरह से तो नारियल के छिलके गमला और ये सूतली बगर सब मिल जाता है घर में ही तो एक ये फ्री ओफ कॉस्ट कवर बन गया है और ये जो आपको उपर से तूटे हुए दिखाई दे रहे हैं या उपर खाबर दिख रहे हैं ये सब जब पौधा लगे गए पॉट्चुला का तो सब ये कवर हो जाएंगे जब वो बड़े होंगे और मैंने मिट्टी डाल के इसमें सब में मिट्टी डाल दी है फिर पानी का स्प् एक कटिंगा दी है और इसकी छोटी से चोटी कटिंग भी आराम से लग जाती है और नीचे गंबला था उसमने मिट्टी डाले था तो उसमने मैंने कटिंग लगा दिया बहुत ही सुन्दर अगे जब आज गम्रहक जाएंग और शारे कलर के इसमें फ्लावर आएंगे तो यह उपर भी मैंने जो गमले की ट्रे होती है उसमें उसके उपर एक नारियल का खोल रख दिया और इसे अपने गार्डन के सेंटर में या वर्डनर में रखने से बड़ा अच्छा लगेगा यह डियाई वाई टावर आपको कैसा लगा कॉमेंट्स में जरूर बताए मुझे अब मैं इसमें भी हम लगाएंगे मॉसरोज तो मैंने मिट्टी तयार कर ली है और इसकी कटिंग में लेके आ गई हूं मॉसरोज की जो पुराने फ्लावर इस पे होते हैं उसको हमें तोड़ देना चाहिए पहले तो क्री में मैंने दो इंच पहले बनाई हूई मिट्टी की वी डाल दी है और उसमें मैं बाहर की तरफ से पहले खोल करके फिर उसमें उस होल में मॉसरोज की कटिंग लगा दूंगी चार तरफ और फिर यह इस तरह से स्टिक आ गई इनके उपर फिर से मैं मिट्टी की लेयर डाल दूंगी और फिर से सेकंड राउंड में इस तरह होल करके हर एक में और कटिंग लगा देंगे तो दो लेयर में ये पूरी बास्केट में बाहर की साइड मौस रोज की स्टिक आ गई है ये भी मल्टी कलर में है फ्लावर्स इसमें अलग-अलग कलर के आएंगे और बहुत ही खुबसूरत लगने वाली है ये भी और लास्ट में फिर मैंने उपर जो बची हुई जगे थी उसमें भी मिट्टी भर के मैंने मौस रोज की कटिंग्स लगा दी है अब मैंने लिए तीन डोरियां इनको मैं बराबर डिस्टेंस में तीन साइड बान दूँगी बास्केट के और ये मेरी हैंगिंग बास्केट तयार हो गई ऐसी बहुत सारी बास्केट बना के आप बालकनी में लगा सकते हैं या उपर टेरेस पर कहीं भी लेकिन इसमें धूप पूरी तरह से पूरा दिन की धूप आनी चाहिए नेक्स्ट मैंने एक बहुत यूनिक तरीके से वर्टिकल शेप में प्लांट लगाया है और इसके लिए स्ट्रॉवेरी की जो बाक्स होते हैं उसको मैंने उपर से कट करके उसमें फिर मिट्टी डालके उसमें कटिंग्स लगाई है इसकी और देखें बहुत ही अच्छा एडिया है वेस्ट कंटेनर को यूज भी करने का तो फ्रेंड्स इन तरीकों से मौसरुज लगाकर अपनी बगिया को सजाईए और चैनल को सब्सक्राइब करके मेरा होसला बढ़ाईए झाल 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 झाल